Hey everyone, welcome to Anant Academy. मैं आपका दोस्त पवन। आज हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं क्लास टेंथ का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर जिसका नाम है Quadratic equation. और इस चैप्टर की स्टार्टिंग में सबसे पहले हमको जो समझना है वो ये है बच्चों कि आखिरकार ये Quadratic equation होती क्या है और दिखती कैसे है। एंड I hope कि आप लोगों ने क्लास नाइन्थ में लीनियर इक्वेशन नाम का एक चैप्टर था वो जरूर पढ़ा होगा, जिसमें आपको शायद पता भी होगा कि लीनियर इक्वेशन में जो डिग्री होती है, हाईएस्ट डिग्री जो होती है वो सिर्फ वन होती है। तो बस अब उसी के बाद जिसका नंबर आता है उसी चैप्टर का नाम है Quadratic equation. तो चलिए सबसे पहले समझते हैं कि स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होती है Quadratic equation की। स्टैंडर्ड फॉर्म, तो मे बी आप लोगों ने आपकी बुक में शायद स्टार्टिंग की लाइंस में ही जब स्टैंडर्ड फॉर्म पे बात आती है तो एक चीज़ आपने देखी होगी, हम ऐसा लिखते हैं a x square plus b x plus c. बच्चों लेकिन ये एक इक्वेशन है, इक्वेशन है मतलब हमको इसको इक्वेट करना है, तो हम इक्वेट करने के लिए लगाते हैं इक्वल टू और आगे हम लिख देते हैं जीरो। तो बच्चों a x square plus b x plus c is the standard form of a quadratic equation. अब इस स्टैंडर्ड फॉर्म में आखिर ये सब हमने क्या क्या लिखा है इसको भी थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे देते हैं इस चीज़ का भी। तो देखिए बच्चों, ये जो ए हमने लिखा हुआ है ना, ये हैगा बच्चों कोएफिशिएंट। क्या है बच्चों? कोएफिशिएंट, इसको बोलेंगे कोएफिशिएंट बच्चों। ये जो बी है बच्चों, इस बी को भी बोलेंगे कोएफिशिएंट। एंड बच्चों ये जो सी आपको दिख रहा है इसको हम लोग बोलते हैं बच्चों कांस्टेंट। प्यारे बच्चों इसको हम लोग बोलते हैं कांस्टेंट। लेकिन सर ये भी कोएफिशिएंट है, ये भी कोएफिशिएंट है, तो ये एक ही जैसे दो कोएफिशिएंट है क्या? नहीं प्यारे बच्चों, देखो ये कोएफिशिएंट किसके साथ मल्टीप्लाई हुआ है? एक्स स्क्वायर के साथ। तो बच्चों a is the coefficient of x square and same उसी प्रकार से बच्चों यहाँ पर जो b है उसका मल्टीप्लिकेशन x के साथ हुआ है, तो यहाँ पे बेटा b हैगा coefficient of x and c is just a constant. याद रखना बच्चों, कांस्टेंट जो होता है वो सिर्फ एक नंबर होता है, कांस्टेंट सिर्फ एक नंबर होता है बच्चों। ठीक है प्यारे बच्चों, अब सुनिए, ये है standard form of quadratic equation. लेकिन देखिए इसमें ये जो bx लिखा हुआ है और जो ax square लिखा हुआ है, यहाँ पर देखिए बच्चों x की पावर हैगी वन और x square में आपको पावर दिख रही है दो। और जैसा कि हमने लीनियर इक्वेशन में भी पढ़ा था, किसी भी इक्वेशन में जो हाईएस्ट पावर होती है उसी के नाम पर उस इक्वेशन का हम लोग नाम रखते हैं। तो यहाँ पे हाईएस्ट पावर है बच्चों दो, टू, इसलिए ये इक्वेशन एक Quadratic equation होगी। अब देखिए अगर हमारे पास ए बी सी की वैल्यूज होती, मान लीजिए बच्चों if a is equal to three, b is equal to four and c is equal to five, तो ये इक्वेशन कैसे दिखती है, देखिए कैसे दिखती है इक्वेशन। तो हम इसको क्या लिखते हैं बच्चों, हम ऐसा लिख सकते थे कि जैसे देखिए a x square plus b x plus c तो था, ए की जगह हम लोग पुट कर देंगे three x square as it is, b की जगह हम लोग लिख देंगे four x as it is and c की जगह हमारा कांस्टेंट है फाइव और इसको हमें इक्वेट करना है जीरो से। तो बच्चों यहाँ पर हमने जो लिखा है three x square plus four x plus five, ये एक एग्जाम्पल है, this is an example for a quadratic equation, जहां पर बच्चों जो x है हमारा, जो हमारा x है उसकी हाईएस्ट पावर कितनी है, टू, इसलिए ये Quadratic equation है। अगर यहाँ पे x की हाईएस्ट पावर थ्री होती उसको हम लोग बोलते हैं बेटा क्यूबिक इक्वेशन। क्या बोलते हैं, क्यूबिक इक्वेशन। अगर x की पावर हाईएस्ट जो आपको दिखती सिर्फ वन दिखती उसको हम लोग बोलते हैं बेटा लीनियर इक्वेशन, जो कि आपने आपकी क्लास नाइन्थ में, आपकी प्रीवियस क्लास में आई होप आपने अच्छे से पढ़ा ही होगा। तो ये तो एक इंट्रोडक्शन है Quadratic equation का। अच्छा एक चीज और हमको समझनी है बच्चों कि ये जो ए एक्स स्क्वायर है ना बच्चों, ये क्वाड्रेटिक टर्म भी हो सकती है। हम इसे क्या बोलेंगे, जो ए एक्स स्क्वायर वाला पोर्शन है ये एक क्वाड्रेटिक टर्म है बच्चों। और क्वाड्रेटिक टर्म इसलिए है क्योंकि इसकी, अ, यहाँ पर जो एक्स की पावर है वो कितनी है बच्चों, टू है, और जिसकी भी पावर टू होती है उसको बोलेंगे क्वाड्रेटिक। अगर बात करें बी एक्स की बेटा, तो बेटा देखो बी एक्स में आपको क्या दिख रहा है, x की पावर वन जनरली हम लोग लिखते नहीं है, तो x की पावर है वन और वन पावर वाले को बोलेंगे बच्चों लीनियर। क्या बोलेंगे बच्चों, लीनियर। तो बी एक्स हमारा हैगा बच्चों लीनियर टर्म। और अगर हम बच्चों बात करें c की, तो c तो हमारा सिर्फ और सिर्फ क्या बोलेंगे हम इसको, कांस्टेंट। क्या बोलेंगे बच्चों, कांस्टेंट, जो कि सिर्फ एक नंबर होगा। C में कभी भी जो कांस्टेंट c होता है इसकी वैल्यू में जैसे यहाँ पे देखिए फाइव लिखा है, इसमें कभी भी आपको कोई भी अल्फाबेट देखने को नहीं मिलेगा। C is just a number, it can either be zero और वन और टू और थ्री और फोर और फाइव और it can be any number. तो आई होप आपको इतना अभी तक समझ में आया होगा। तो ये तो हमारी इंट्रोडक्शन क्लास है। अभी हमने समझा Quadratic equation की स्टैंडर्ड फॉर्म को, जिसको बच्चों हम बोलेंगे a x square plus b x plus c, and because this is an equation तो हम लोग इसको इक्वेट कर देंगे जीरो से। उसके बाद बच्चों हमने देखा कि जो ए है वो कोएफिशिएंट होगा एक्स स्क्वायर का, बी को हम बोलेंगे बच्चों coefficient of x, c is our constant. बेटा जो कोएफिशिएंट होते हैं वो ऑलवेज मल्टीप्लिकेशन में जुड़ेंगे। किसमें जुड़ेंगे, मल्टीप्लिकेशन में। देखिए यहाँ पे x के साथ a मल्टीप्लिकेशन में जुड़ा हुआ है। किसमें जुड़ा हुआ है बच्चों, मल्टीप्लिकेशन में। B is multiplied with another x, ठीक है, ऐसे हमने इसको समझना है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं कि Quadratic equation को सॉल्व करने के तरीके क्या-क्या होते हैं। तो बच्चों यहाँ पे हमें कुछ पढ़नी है मेथड्स, हमको यहाँ पर पढ़नी है कुछ मेथड्स जिससे हम लोग क्या सॉल्व करेंगे, जिससे हम लोग सॉल्व करेंगे एक Quadratic equation को। तो इस बॉक्स के अंदर हम लोग उन मेथड्स के बारे में डिस्कस कर लेते हैं बच्चों। यहाँ पे हम लोग लिखते हैं methods for solving, methods for solving a quadratic equation, जिसमें बच्चों पहली मेथड जो होती है, ये मेथड मे बी नाइन्थ क्लास में शायद हमने पढ़ा है, इसको हम लोग बोलते हैं मिडल टर्म स्प्लिटिंग। बच्चों जो दूसरी मेथड होती है, इस मेथड को जनरली नाम दिया गया है completing the square method, completing the square method. और ये मेथड्स को हम इस चैप्टर में बारी बारी से डिस्कस करेंगे, कंप्लीटिंग द स्क्वायर। और बच्चों तीसरी जो कि मेरी फेवरेट मेथड है और जो कि इस चैप्टर की सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, जिस, जिस चैप्टर का जो नाम है, इस चैप्टर का जो नाम है Quadratic equation है ना, इसी नाम से एक फॉर्मूला बनेगा क्वाड्रेटिक फार्मूला। जनरली इसको बोलते हैं बच्चों डी फार्मूला। क्या बोलते हैं? डी फार्मूला। डी फार्मूला बोल सकते हो या फिर क्वाड्रेटिक फार्मूला भी बोल सकते हो। जहां पर बच्चों डी का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट, डी का मतलब होता है डिस्क्रिमिनेंट। तो ये डी फार्मूला हम बाद में पढ़ेंगे, या एक काम करते हैं डी फार्मूला मैं आपको अभी यहाँ पे लिख के बता देता हूँ। इसको मैं थोड़ा सा रफ कर देता हूँ ताकि थोड़ा सा स्पेस हमको मिले डी फार्मूला को समझने के लिए। बच्चों जो डी फार्मूला होता है वो कुछ इस प्रकार से होता है। जैसे देखिए इक्वेशन अगर मान लीजिए x की फॉर्म में, यहाँ पे फंक्शन कौन है, x है, ठीक है। ये पूरी इक्वेशन में मेन चीज हमको सिर्फ x दिख रहा है, तो ये x के फंक्शन में ही पूरी इक्वेशन है। तो डी फार्मूला में अगर हमको इस इक्वेशन को सॉल्व करना है बच्चों, सॉल्व करने का मतलब होता है x की वैल्यू को फाइंड करना कि इस इक्वेशन में x की वैल्यू क्या होगी। तो देखिए उसके लिए फॉर्मूला है जिसको डी फॉर्मूला या क्वाड्रेटिक फार्मूला भी बोलते हैं, x is equal to minus b plus minus under root b square minus four a c upon two a. बच्चों इसी फॉर्मूले का यूज करके हम x की वैल्यू निकालेंगे। अब आप लोग बोलेंगे कि सर यहाँ पे प्लस और माइनस एक साथ क्यों लिया है? बेटा वो इसलिए क्योंकि शायद नाइन्थ क्लास में आपने ये पढ़ा है कि लीनियर इक्वेशन की डिग्री होती है वन, और अगर मान लीजिए ये एक लीनियर इक्वेशन होती तो x की सिर्फ और सिर्फ एक वैल्यू आपको मिलती, बट यहाँ पर ये एक Quadratic equation है। Quadratic equation की हाईएस्ट डिग्री अगर होती है टू, तो यहाँ पे हमको x को जब हम सॉल्व करेंगे Quadratic equation को तो हमें x की दो वैल्यूज मिलेंगी। इसलिए इस फॉर्मूला में एक बार हम लोग माइनस को इग्नोर करके प्लस लेके सॉल्व करेंगे तो हमको x की एक वैल्यू मिलेगी, और एक बार हम लोग प्लस को ना लेके माइनस को लेके जब सॉल्व करेंगे तो हमें x की दूसरी वैल्यू मिल जाएगी। And with the help of this d formula you can solve the quadratic equation for the value of x। तो ये था एक जनरल सा introduction quadratic equation class tenth का बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर। और इस चैप्टर को हम लोग नेक्स्ट क्लासेस से कंटिन्यू करेंगे और स्टार्ट करेंगे इस, इस चैप्टर की सबसे पहली एक्सरसाइज, जिसमें हम लोग स्टार्टिंग करेंगे मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से। चलिए बच्चों, मिलते हैं अगली क्लास में। I hope आप लोगों को इंट्रोडक्शन क्लास समझ में आई होगी। तब तक के लिए टेक केयर।